फंस गई भैया, फंस गई Thar हमारी, फंस गई, क्योंकि यहाँ पर थोड़ा सा कीचड़ है। तो भाई ये है नई mahindra Thar जिसका हम करने वाले हैं offroading टेस्ट। तो इसको मैं बता दूं, दो तरह के इंजन में आती है, पेट्रोल इंजन और डीजल इंजन। पेट्रोल इंजन है 2.2 लीटर का, जो कि जनरेट करता है 150 bhp और 380 Nm। वहीं जो इसका डीजल इंजन है वो जनरेट करता है 130 bhp and 320 Nm। तो ये जो गाड़ी है ये डीजल ऑटोमेटिक है, ये मैनुअल और ऑटोमेटिक दोनों में आती है। तो ये कुछ इसकी पावर फिगर है। हम करने वाले हैं इसका offroading टेस्ट। खेत में घुसा दी है, ठीक है। हाँ, पहले लो लगाओ,
सबसे पीछे नौ लो ही तो है।
लिख रहा होगा ना 4H 2H। <laughs> तो भाई अब आप समझ रहे होंगे ये 2-3 बार आगे पीछे क्यों ले जा रहे हैं। दरअसल कल ट्रैक्टर फंस गया था, तो उसके लिए रास्ता पक्का कर रहे हैं, इस वजह से, समझ रहे हो, Thar से रास्ता पक्का किया जा रहा है ट्रैक्टर के लिए।
तो अब हम जा रहे हैं नेक्स्ट वाले खेत में, क्योंकि जो लास्ट वाला खेत था उसमें ये इजीली पार कर गई। अब दूसरे खेत में देखते हैं इसको कितनी मुश्किल होती है।
ये खेत है जिसमें हम अभी Thar को टेस्ट ड्राइव करने वाले हैं। और ये रही Thar, ये रहा खेत और ये रहा मैं। तो भाई अभी तक तो कोई, अभी तो घुसी है। बारिश पड़ रही है, पूरी ज़मीन गीली है, बोलते हैं ना जुता हुआ खेत है, तो उसमें तो ज़्यादा चांस रहते हैं कि गाड़ी का ट्रैक्टर भी फंस जाए।
गोल गोल घुमा रहे हैं। पता हो यार, ये थार ने कमाल कर दिया भाई। अब मुझे समझ में आ रहा है लोग क्यों इतना इस गाड़ी को प्यार करते हैं भाई। ये कहीं भी जाने वाली गाड़ी है, कहीं का मतलब कहीं भी, सच में कहीं भी। ठीक है,
भैया टू व्हील पे ना फंस रही।
अगला खेत ट्राई करो। तो भाई अभी हम जाने वाले हैं नेक्स्ट वाले खेत में, क्योंकि यहाँ पे तो इसको कुछ फर्क ही नहीं पड़ा, कुछ फर्क ही नहीं पड़ा। अगला कोई खेत ट्राई करते हैं। एक्चुअली मेरा पर्पस यही है कि मैं आपको दिखा पाऊँ ये कितनी कैपेबल गाड़ी है, क्यों थार को लोग इतना पसंद करते हैं। ये महिंद्रा ने ना गाड़ी की शक्ल में ना ट्रैक्टर दे दिया है, I mean in positive way. Tractor वाली कैपेबिलिटी थार और गाड़ी वाला लुक, मतलब क्या चीज़ है ये। मेरा कुछ ऐसा नहीं है कि पेड वीडियो है या कुछ है, ये दिल से आवाज़ आ रही है। इसीलिए लोग थार को गाड़ी नहीं एक इमोशन मानते हैं, यही एक वजह है। बताओ, जहाँ लोग साइकिल नहीं ले जा सकते, जहाँ पैदल, समझ रहे हो, पैदल चल रहा हूँ ना तो मेरे पाँव खप रहे हैं, ये देखो पाँव निकालने पड़ रहे हैं, लेकिन ये गाड़ी तो।
भैया ये ना फंस रही टू में,
कोई दूसरा खेत ट्राई करो।
वो वहाँ करेंगे उनके पीपली वालों के वहाँ।
ठीक है, हम थर्ड जगह पे आ गए हैं, आपको सिर्फ आपको दिखाने के लिए कि और कितनी कैपेबल है। वहाँ पे तो ये इजीली निकल गई है, इस जगह ट्राई करते हैं कि क्या इसको कुछ फ़र्क पड़ता है। ये और भी मुश्किल वाला खेत है। ये लो जी, ये घुस गई अपनी mahindra thar। ना भाई, इसको नहीं पड़ेगा कुछ फ़र्क, इसके लिए तो कुछ और ही ढूंढना पड़ेगा, इसको कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा। गलत चुनाव कर लिया,
फंसा दे।
पड़ोसी के में ही घुसा दो।
हाँ
आखिरकार वो समय आ ही गया जब थार को फंसना पड़ गया।
डबल बढ़ा के फंसाई।
ये तो निकल गई,
4x4
4x4 लगाते ही निकल गई भैया, क्या करें। चलो चलो आ जाओ।
बढ़िया
क्या बताए, कीचड़ हो कुछ भी हो। हाँ यहाँ पे पहिए इसके स्लिप हो गए भाई,
फंस गए भैया, फंस गए।
फंस ही गई। अब पहिया घुमाते रहो।
हाँ भाई
फंस गई भैया, फंस गई थार हमारी, फंस गई, क्योंकि यहाँ पर थोड़ा सा कीचड़ है, देख रहे हो।
ना बड़ी मुश्किलों से फंसाती है।
अभी क्या इनको लगानी पड़ेगी 4x4।
अब 4x
चलो जी लगा दो 4x4,
4x4 घुमाओ।
बता तो दे उन्हें।
तो पता
लो भैया,
ये है ट्रैक्टर वाले भी कि फंसे ना, लंबा रन अप ले रहे हैं।
हाँ भैया सारे पड़ोसियों के खेत हमने जोत दिए हैं, ठीक है,
4x4 में कैसे फंसा लेंगे?
सारे पड़ोसियों के खेत हमने जोत दिए, जो भी खाली दिखा हमने घुसा दिए। ये देख रहे हो, घुमाओ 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 ऐसे ही, हाँ तो ऐसे ही घुमाओ घुमाओ घुमाओ।
4x4 लग रहा है, मैं घुमाऊंगा फिर।
तो भाई अभी हम क्या ट्राई करने वाले हैं, हम इसको गोल गोल घुमा के ट्राई करने वाले हैं कि क्या होता है, कैसा वीडियो निकल के आता है। देख रहे हो मुस्कान। और अभी कोई दूसरी गाड़ी फंस गई होती ना तो भाइयों के चेहरे उतर गए होते। एक और लास्ट चीज ट्राई कर लेते हैं। काफ़ी यहाँ पे ढलान है, मैं आपको दिखा दूं, ठीक ठाक यहाँ पे ऊंचाई है, शायद कैमरा जस्टिफाई ना कर पा रहा हो, पर यहाँ पे निकाल के देखते हैं भाई, अब पता चल रहा होगा आपको कि कितनी ऊंचाई है। और कोशिश करो, तिरछी तिरछी। थर्ड ट्राई, ये लो भाई।